क्या में क्या में छट गए? अरे बात कीजिए बात कीजिए।
हाय रे समैया है सोचल सपनवा।
बिहार daroga के फाइनल कट ऑफ कितना जाएगा?
जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Meraj Study9 पे। आज के इस नए वीडियो में बताएंगे बिहार daroga का physical दोस्तों किस किस तरह से लिया गया था। आपने जो वीडियो देखा दोस्तों, बिहार daroga के physical एग्जाम में कई अभ्यर्थी इस बार दोस्तों फेल हो गए। आखिर किस कारण से बिहार daroga के physical एग्जाम में इस बार फेल हुए? कई सैकड़ों कैंडिडेट, अधिकतर कैंडिडेट दोस्तों इस बार बिहार daroga के physical में दोस्तों फेल हो गए। आखिर फेल कैसे हुए दोस्तों, बिहार daroga का physical में होता क्या है, इस पर हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में और बताएंगे कि इस बार का दोस्तों क्या कटअप रहा इस बार का, उसके बाद पीटी का कटअप क्या रहा, मेंस का कटअप क्या रहा, उसके बाद बिहार daroga का इस बार का सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहा, सारा कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 1275 पोस्ट का दोस्तों इस बार का दोस्तों किस तरह से दोस्तों physical लिया गया था। बिहार daroga का मेहनत काफ़ी ज़्यादा दोस्तों करना पड़ता है, उसके बाद तभी जाके दोस्तों physical में आप जाते हैं। सबसे पहले आप पीटी पास करते हैं, पीटी पास करने के बाद आप मेन्स होता है, मेन्स के बाद आप थर्ड स्टेज में आप दोस्तों physical देने जाते हैं। आप यहाँ से अगर लौट जाते हैं तो बहुत ही दोस्तों बहुत ही दुखनीय बात हो जाती है हमारे लिए दोस्तों। फिर भी आपको धैर्य बनाए रखना है जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाए। आइए दोस्तों हम बात करते हैं physical में आखिर होता क्या है, आखिर किस वजह से इस बार इतने सारे कैंडिडेट दोस्तों physical में फेल हुए हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों बिहार daroga का physical में सबसे पहले आपका हाइट दोस्तों बिहार daroga के लिए आपको बता दें जनरल बीसी के लिए 165 सेंटीमीटर अगर आप मेल हैं, बॉयज़ हैं, तो आपकी हाइट दोस्तों इतनी होनी चाहिए। दूसरा ईबीसी और एससी एसटी के लिए दोस्तों 160 सेंटीमीटर आपकी हाइट बॉयज़ के लिए होनी चाहिए। चेस्ट की बात कर लेते हैं जनरल बीसी ईबीसी के लिए इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर यानी 5 सेंटीमीटर का आपका फुलाव होना चाहिए। उसके बाद एसटी, एससी और एसटी के लिए उनासी से चौरासी सेंटीमीटर मेल के लिए दोस्तों यहाँ पर physical जो है यहाँ पर आपका फिट होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं आपका फीमेल का, फीमेल का ऑल कैटेगरी का दोस्तों फीमेल की हाइट जो रखा जाता है 155 सेंटीमीटर। अगर आप ईबीसी से हैं, जनरल से हैं, चाहे एससी और एसटी किसी भी कैटेगरी से अगर आप फीमेल हैं, गर्ल से हैं, तो आपका हाइट 155 सेंटीमीटर, आपका चेस्ट दोस्तों नोट मेजरमेंट किया जाता है, आपका चेस्ट दोस्तों मेजरमेंट नहीं किया जाता। आइए आगे देखते हैं क्या होता है। उसके बाद होता है आपका रनिंग। ये स्टेज दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट यहाँ से पास हो जाते हैं, लेकिन कुछ कैंडिडेट जाके हाई जंप, लॉन्ग जंप, गोला फेंक में जाके फेल हो जाते हैं। तो कई कैंडिडेट रनिंग में भी दोस्तों छट जाते हैं। तो दौड़ आखिर होता कितना है दोस्तों यहाँ पर देखते हैं। तो दौड़ जो है आपका मेल, अगर आप बॉयज़ हैं तो आपके बिहार daroga में दौड़ 1.6 किलोमीटर यानी साढ़े छः मिनट आपको टाइम दिए जाते हैं। दोस्तों काफ़ी सारे प्रैक्टिस करने के बाद आप साढ़े छः मिनट में आप दोस्तों बिहार daroga का दोस्तों इसमें आप जो है रनिंग क्वालिफाई कर पाएंगे। रनिंग में आपको कोई मार्क्स नहीं दिए जाते हैं, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है साढ़े छः मिनट में। अगर आपने ग्राउंड पर आपने साढ़े छः मिनट में ही दोस्तों रनिंग को आपने प्रैक्टिस किया तो आप वहां पर जाके फेल हो जाएंगे ऑटोमेटिक। दोस्तों आपको जो है 1600 मीटर की रनिंग जो है आपको 6 मिनट में अगर आप अपने ग्राउंड में कंप्लीट कर लेते हैं, छः बीस अगर छः बीस सेकेंड में, छः मिनट बीस सेकेंड के अंदर में अगर आप कर लेते हैं तो आप दोस्तों वहां पर जाकर भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, आप रनिंग वहां पर पास होइएगा। वरना आप साढ़े छः मिनट का अगर प्रैक्टिस यहीं से करके जाइएगा ग्राउंड में तो वहां पर दोस्तों आप छट जाइएगा, आप इस बात का ख्याल रखेंगे। दूसरे नंबर पर आपका होता है लॉन्ग जंप, 12 फीट आपका मेल के लिए, बॉयज़ के लिए दोस्तों 12 फीट यहाँ पर लॉन्ग जंप है। हाई जंप यानी ऊंची कूद आपका दोस्तों 4 फीट रहता है। और दोस्तों यहाँ पर गोला फेंक 16 फीट, एकदम तीन चांस इन तीनों के लिए आपको दिए जाते हैं, यानी लॉन्ग जंप, हाई जंप, गोला फेंक के लिए इन तीनों के लिए आपको तीन तीन चांस दिए जाते हैं। लेकिन रनिंग में अगर आप एक बार फेल हो गए तो आपको यहीं से दोस्तों बाहर किया जाता है। लगभग आधे कैंडिडेट दोस्तों रनिंग में फेल हो जाते हैं क्योंकि उनका प्रैक्टिस काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। अगर आप जो प्रैक्टिस ज़्यादा पढ़ने में अगर ध्यान दे देते हैं तो आपका प्रैक्टिस नहीं हो पाता है। इसलिए आपको हम बताते हैं, मेरा सजेशन है कि कई सारे कैंडिडेट्स ने बताया जो फिजिकल को इस बार पास किए हैं उन्होंने दोस्तों सुबह एवं शाम दोस्तों सुबह एवं शाम आपको रनिंग की प्रैक्टिस आपको करनी है। मेंस एग्जाम होने के बाद काफ़ी कम टाइम दिया जाता है आपको फिजिकल के लिए, तो आपको सुबह एवं शाम दोनों टाइम दोस्तों आपको फिजिकल के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करना है, क्योंकि आपने पीटी पास कर लिया, मेंस पास कर लिया, अब आपका है लास्ट टेस्ट दोस्तों आपको जो है फिजिकल। अगर आप यहाँ पर फेल हो जाते हैं तो आपको यहाँ से बाहर कर दिए जाएंगे। जिस तरह से आपने वीडियो में देखा कई सारे कैंडिडेट्स रोते हुए बाहर निकले हैं, तो बहुत ही दोस्तों गम की बात है, आप यहाँ से लौट कर आते हैं तो फिर भी आप जो है घबराएं नहीं, क्योंकि जीवन में सफलता और असफलता आते रहती है, आप हिम्मत करके आप आगे बढ़ते रहिए। बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों गर्ल्स के लिए, तो गर्ल का ही बता दें आपका फीमेल के लिए रनिंग इनके लिए होता है एक किलोमीटर की रनिंग छः मिनट में। आपको एक किलोमीटर की रनिंग है आप गर्ल्स के लिए यहाँ पर आपको जो है छः मिनट का आपको टाइम दिया जाता है, तो आप छः मिनट में कंप्लीट कर सकते हैं। यानी आप एक किलोमीटर की रनिंग आप घर से प्रैक्टिस बनाकर आए दोस्तों लगभग साढ़े पाँच, पाँच पैंतालीस, मतलब आपका पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के अंतर में आप प्रैक्टिस करके अगर आप आते हैं फील्ड में वहाँ पर एग्जाम फिजिकल देने के लिए, तो आप वहाँ पर पास कर पाइएगा। आप पूरे पूरे में एकदम एक मिनट में मतलब एक किलोमीटर की रनिंग आप छः मिनट में यहीं से प्रैक्टिस करके जाएगा तो वहाँ पर थोड़ा बहुत ग्राउंड का डिफरेंस देखने को मिलता है, तो जो कि आप जो है कहीं ना कहीं आप पाँच या दस सेकेंड से आप रह जाते हैं। तो आप यहाँ से बेहतर परफॉर्मेंस करके, बेहतर प्रैक्टिस करके, ताकि काफ़ी सारे मेहनत करके आप वहाँ पर जाएंगे तो बेहतर परफॉर्मेंस वहाँ भी आप दे पाएंगे। लॉन्ग जंप की बात कर ले तो नौ फीट आपका रहता है, ये आप, आप मेजरली आप कर सकते हैं। हाई जंप तीन फीट रहेगा, काफ़ी ज़्यादा नहीं है। गोला फेंक भी आपके लिए दोस्तों काफ़ी दस फीट गर्ल्स के लिए, ये तीनों के लिए आपको भी तीन तीन चांस दिए जाते हैं, लेकिन रनिंग के लिए आपको भी एक चांस दिया जाता है। आप रनिंग में जो कई सारे कैंडिडेट छटते हैं क्योंकि रनिंग थोड़ा बड़ा होता है, लेकिन रनिंग में आपको कोई घबराने की बात नहीं है, आप छः मिनट आपके लिए काफ़ी होता है, एक किलोमीटर की रनिंग गर्ल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा है, आप जो आसानी से कर सकते हैं, कुछ भी नहीं है। अगर आप मेहनत करते हैं जी जान लगाकर तो आप जो है घबराएं नहीं। ग्राउंड में दोस्तों आपको घबराना नहीं, मोटिवेशन के साथ एकदम दौड़ना है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर मोटिवेशन खो देते हैं तो आप रनिंग आप में दोस्तों आप जो है यहाँ पर फेल हो जाते हैं, क्योंकि रनिंग आपका जो होता है धूप में कराया जाता है जानबूझकर आयोग के द्वारा दोस्तों बारह एक बजे के आसपास कड़ी धूप होने के बावजूद आप जो है रनिंग करते हैं। तो आप हिम्मत मोटिवेशन के साथ दौड़िएगा तो ज़रूर मतलब ज़रूर आप जो है सफल हो पाइएगा। अगर आप घबराना नहीं कितना धूप है हम कैसे दौड़ेंगे, इतना ज़्यादा भीड़ है कैसे दौड़ेंगे, बिल्कुल नहीं। आप जिगर में दोस्तों एक जुनून होना चाहिए, तभी जाके आप जो है इस फिजिकल को आप पास कर सकते हैं। कई सारे कैंडिडेट्स ने मुझे बताया दोस्तों, वो उन्होंने जो है बीस दिन की प्रैक्टिस से दोस्तों फिजिकल निकाल लिया, क्योंकि उनके अंदर होता है एक अलग सा जुनून। अगर आप इस जुनून को लेकर दौड़िएगा तो आप ज़रूर दोस्तों फिजिकल को आसानी से दोस्तों निकाल सकते हैं। एक जुनून होना चाहिए, कहीं भी आपको घबराना नहीं है, बस लास्ट स्टेज आपको ये मानकर चलना है कि यही मेरा लास्ट अंतिम दोस्तों स्टेज है, उसके बाद मेरे कंधे पर दोस्तों डबल स्टार होने वाला है। तो आप इस मोटिवेशन के साथ आप जो इस पर ध्यान देंगे। उसके बाद हम बात करते हैं इस बार का दरोगा का पीटी का दोस्तों कटअप क्या रहा। तो आप फिजिकल को कुछ इस तरह से पास किए हैं, रनिंग हुआ, गोला फेंक हुआ, हाई जंप, लॉन्ग जंप, इस तरह से फिजिकल होता है। तो इसी में दोस्तों कोई लॉन्ग जंप में छट जाते हैं तो कोई हाई जंप पे छट जाते हैं, तो कई सारे कैंडिडेट रनिंग में भी छट जाते हैं। तो आप इस बात का ख्याल रखेंगे कि आप सुबह शाम अगर आप रनिंग करते हैं तो आपका रनिंग काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस होता है। अगर आप सिर्फ सुबह में दौड़ते हैं तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाता है आपके लिए दोस्तों ये पास करना। आइए हम आप देखते हैं पीटी का कटअप दरोगा का इस बार का क्या रहा। बात करते हैं जनरल के लिए, तो जनरल के लिए एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स यानी एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स तक लगभग आप मान सकते हैं प्रत्येक क्वेश्चन दो अंक का होता है, यानी पैंसठ दूना एक सौ तीस, यानी लगभग आप पैंसठ क्वेश्चन सही किए होंगे तो आपका दोस्तों लगभग पैंसठ क्वेश्चन अगर आपका सही हुआ होगा तो आप जो इस बार दरोगा का पीटी आप निकाल सकते हैं। मतलब हंड्रेड में से अगर आप पैंसठ क्वेश्चन सही कर लेते हैं काट छाँट के तो आपका पीटी का रिजल्ट दोस्तों पैंसठ सत्तर के आसपास अगर आप सही कीजिएगा तो आपका पीटी आराम से दोस्तों निकल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर ई बी ई डब्ल्यू एस के लिए, तो ई डब्ल्यू एस के लिए इस बार का जो कट ऑफ रहा एक सौ बाईस पॉइंट चालीस, इसको आप दो से भाग दे दीजिएगा तो लगभग आपको जो यहाँ पर निकल जाएगा साठ दूना एक सौ बीस, बासठ तिरसठ के आसपास दोस्तों इस बार ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ रहा पीटी का। यहाँ पर बात कर लेते हैं इस बार दोस्तों एससी का, तो एससी का एक सौ पाँच है तो आप समझ सकते हैं एक सौ छः मान लीजिए, यानी तिरपन के आसपास दोस्तों इसका कट ऑफ रहा इस पर बावन तिरपन के आसपास। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ई बी सी का, तो ई बी सी का कट ऑफ जो इस बार का रहा एक सौ बीस पॉइंट अस्सी, यानी आप साठ इकसठ के आसपास ई बी सी का इस बार कट ऑफ रहा। अगर आप साठ पैंसठ के आसपास अगर आप ले आते हैं दोस्तों प्रैक्टिस सेट में दरोगा के एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है सफिशियंट है। आप सत्तर सत्तर प्लस अगर आप लाने की कोशिश कीजिए, अगर सत्तर प्लस आपके आ रहे हैं टेस्ट में तो आप आसानी से दोस्तों यहाँ पर दरोगा का पीटी आप निकाल सकते हैं। यहाँ तक आपने समझ गया होगा। आगे हम देखते हैं इस बार का दरोगा का मेंस का फाइनल रिजल्ट दोस्तों कट ऑफ क्या रहा।
तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर दरोगा का दोस्तों फाइनल कटअप इस बार का क्या रहा मेंस का। बात करते हैं यहीं पर आपका दोस्तों रिजल्ट बनता है, यहीं पर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा देना होता है ताकि आपका रिजल्ट में दोस्तों मेरिट लिस्ट से आप बाहर ना आ सके। यहीं से आपको बात करते हैं जनरल के लिए इस बार का जो कटअप रहा एक सौ अंठावन पॉइंट टू, यानी आप समझ सकते हैं एक बार लगभग साठ दूना एक सौ बीस यानी अस्सी दूना एक सौ साठ, लगभग अस्सी नवासी उनासी के आसपास इस बार का कटअप रहा जनरल का। मेंस का मेंस का कटअप थोड़ा ज़्यादा जाता है क्योंकि मेंस में विद्यार्थियों की संख्या कम हो जाती है तो कटअप दोस्तों ज़्यादा जाने की संभावनाएं होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं नवासी नंबर जनरल को दोस्तों इस बार का कटअप रहा। उसके बाद बात करते हैं ई डब्ल्यू एस का, तो ई डब्ल्यू एस का इस बार का कटअप जो रहा एक सौ इक्यावन पॉइंट छः यानी एक सौ इक्यावन पॉइंट छः रहा, तो आप समझ पचहत्तर दूना डेढ़ सौ यानी छिहत्तर नंबर इसको भी ई डब्ल्यू एस को इस बार लाना पड़ेगा। उसके बाद बात करते हैं बी सी का, तो बीसी का इस बार का कट कटअप जो एक सौ तिरपन पॉइंट आठ यानी एक सौ चौवन मान लीजिए, तो आपका जो है लगभग चौहत्तर के आसपास दोस्तों इस बार नंबर इसका जो है लाना पड़ा होगा। पचहत्तर दूना डेढ़ सौ यानी छिहत्तर सतहत्तर के आसपास इस पर जो है कटअप इस बार अस्सी प्लस कटअप अगर जनरल का मान लीजिए अस्सी प्लस कटअप गया है, अस्सी प्लस यानी समझ सकते हैं। और एससी का कटअप एक सौ उनचालीस है, तो एक सौ उनचालीस को आप दो से भाग दीजिए, ये भी मेंस भी आपका दोस्तों दो सौ नंबर का होता है, प्रत्येक क्वेश्चन दो अंक का, तो आप दो से भाग दे दीजिए, लगभग आपका दोस्तों सत्तर के आसपास एससी का भी कटअप गया है। काफ़ी ज़्यादा मेहनत आपको करनी होती है मेंस में, अगर आप पीटी का तैयारी अच्छे से किए तो मेंस भी आपका क्लियर हो जाए। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको काफ़ी पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।